बहुत सारे सांसद विधायक अपनी ड्यूटी के साथ मक्कारी कर रहे हैं। जब संसद का सत्र शुरू होगा, हंगामा शुरू कर देंगे, न सार्थक बहस होगी, न चर्चा होगी, न क्वेश्चन आवर चलेगा, न ज़ीरो आवर चलेगा, न प्राइवेट मेंबर बिल पेश हो पाएगा। और पूरा देश देख रहा है। पचपन सौ सांसदों विधायकों के ऊपर हर साल पचपन हज़ार करोड़ रुपए खर्च होता है। और इन सांसदों विधायकों की ड्यूटी क्या है? कि घूसखोरी के ऊपर चर्चा करें और घूसखोरी के खिलाफ कठोर कानून बनाएँ। जमाखोरी पे चर्चा करें, जमाखोरी के खिलाफ कठोर कानून बनाएँ। कालाबाजारी पे चर्चा करें, कालाबाजारी के खिलाफ कठोर कानून बनाएँ। ये सांसदों विधायकों की ड्यूटी है कि संसद विधानसभा में इस बात पर चर्चा करें कि नशा तस्करी को कैसे खत्म किया जाए, मानव तस्करी कैसे खत्म किया जाए, सोना तस्करी कैसे रोका जाए, नक्सलवाद कैसे खत्म किया जाए, माओवाद कैसे खत्म किया जाए, कट्टरवाद कैसे खत्म किया जाए, लव जिहाद कैसे रोका जाए। ये सांसदों विधायकों की ड्यूटी है कि संसद विधानसभा में इस बात पर चर्चा करें कि जो सड़क के किनारे अवैध निर्माण हो रहा है इसको कैसे रोका जाए, आतंकवाद का, आतंकवाद को जड़ से कैसे खत्म किया जाए, जो रेडिकलाइजेशन बढ़ रहा है इस पर कैसे रोक लगाई जाए, जो धर्मांतरण बढ़ रहा है इस पर कैसे रोक लगाई जाए। सांसदों विधायकों की ड्यूटी है इस बात पे संसद विधानसभा में चर्चा करें कि जो पांच करोड़ रोहिंग्या बांग्लादेशी आए हैं इनको कैसे बाहर निकाला जाए। लेकिन ये नहीं कर रहे हैं। ये क्या कर रहे हैं? बस नूरा कुश्ती कर रहे हैं, तू तू मैं मैं कर रहे हैं, आरोप प्रत्यारोप कर रहे हैं। और ये संसद में आपस में लड़ते हैं ना, एक्चुअल में ये दिखावट, ये दिख, ये दिखावा करते हैं। ये केवल आम जनता को बेवकूफ बनाने के लिए लड़ते हैं। लड़ने के बाद जैसे ही बाहर आते हैं, हाथ मिलाते हैं, एक दूसरे के साथ मुस्कुराते हैं, एक दूसरे के साथ रोटी बेटी का रिश्ता रखते हैं, एक दूसरे के घर पे जाते हैं, शादी विवाह में बुलाते हैं, सब करते हैं, साथ में नाश्ता करते हैं, साथ में लंच करते हैं, साथ में डिनर करते हैं। लेकिन आम जनता को दिखाने के लिए आपस में लड़ते रहेंगे। आखिर सांसद अपनी ड्यूटी तो नहीं कर रहे, उनका कोई नियम कानून भी नहीं है। सबके लिए नियम कानून है। चपरासी काम नहीं करेगा सस्पेंड, हवलदार काम नहीं करेगा सस्पेंड, डॉक्टर काम नहीं करेगा सस्पेंड, ड्राइवर काम नहीं करेगा सस्पेंड, कप्तान ठीक से नहीं काम कर पाए, दंगा न संभाल पाए सस्पेंड, कलेक्टर कुछ उल्टा सीधा काम कर दे सस्पेंड। लेकिन सांसद विधायक ये काम नहीं करते, केवल तू तू मैं मैं करते हैं, बतौलेबाजी करते हैं, नूरा कुश्ती करते हैं, केवल लोगों को चूतिया बनाते हैं और हजारों करोड़ जो इनके ऊपर खर्च हो रहा है उसका बर्बाद कर रहे हैं। लेकिन इनके खिलाफ कुछ हो ही नहीं सकता। पीआईएल फाइल करो, supremecourt हाई कोर्ट कहता है मेरा काम नहीं है। लोकसभा अध्यक्ष चुपचाप देख रहे हैं तमाशा, राज्यसभा के जो चेयरमैन है वो भी तमाशा देख रहे हैं। बहुत करते हैं तो बीच बीच में जब ज्यादा हो जाता है किसी एक आदमी को सस्पेंड कर देते हैं। सवाल यह है कि इनकी रोल्स और रिस्पॉन्सिबिलिटी कब तय होगी। संविधान कहता है कि ये पार्लियामेंट की ड्यूटी है कि सांसदों और विधायकों की रोल्स रिस्पॉन्सिबिलिटी तय करे, यानी सांसदों विधायकों के लिए कानून बनाया जाए कि इनको क्या-क्या करना है। सबकी ड्यूटी डिफाइन है, सांसदों विधायकों की ड्यूटी नहीं डिफाइन है। इनको क्या करना है, कितनी बार इनको बिल पेश करना है।
सांसदों विधायकों को कितनी बार सवाल पूछना है, जीरो आवर में कितने सवाल पूछना है, क्वेश्चन आवर में कितने सवाल पूछना है, हर बार जब संसद का सत्र चलेगा या विधानसभा का सत्र चलेगा तो कितनी बार प्राइवेट मेंबर बिल पेश करना है, कोई कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है। पाँच साल के लिए सांसद बन जाते हैं, अटेंडेंस तो छोड़िए, एक सवाल तक नहीं पूछते। अटेंडेंस भी जीरो होती है, पाँच परसेंट दस परसेंट होती है, सवाल एक भी पूछते नहीं है, क्वेश्चन आप और प्राइवेट मेंबर बिल पेश करते नहीं है। और एक बार सांसद हो गए तो आजीवन पेंशन शुरू हो गई, एक बार सांसद हो गए आजीवन free free ticket, free rail ticket और एयर टिकट शुरू हो गया। एक बार आजीवन एक बार सांसद हो गए, आजीवन पेंशन के साथ साथ और भी जो दुनिया भर की सुविधाएं वो मिलती रहेंगी। ये आम जनता के पैसे का इस तरीके जो बर्बादी हो रही है, इसको रोकने का कोई उपाय है कि नहीं है? इसका उपाय है, आप लोग इस पे बोलना शुरू करिए, आप लोग सोशल मीडिया में लिखना शुरू करिए कि ये पचपन पचपन सौ सांसदों विधायकों पे जो पचपन हजार करोड़ रुपए खर्च हो रहा है, उसके बदले देश को क्या मिल रहा है। 1860 का इंडियन पिनल कोड आज तक चल रहा है, बदला नहीं गया। 1861 का पुलिस एक्ट आज तक चल रहा है, बदला नहीं गया। अठारह का एविडेंस एक्ट आज तक चल रहा है, बदला नहीं गया। न्यायिक व्यवस्था आज भी वही अंग्रेजों वाली चल रही, बदली नहीं गई। पुलिस व्यवस्था आज भी अंग्रेजों वाली चल रही, बदली नहीं गई है। पुलिस चार्टर लागू नहीं हुआ, जुडिशियल चार्टर लागू नहीं हुआ, इलेक्शन चार्टर लागू नहीं हुआ, एडमिनिस्ट्रेटिव चार्टर लागू नहीं हुआ, प्रशासनिक व्यवस्था वही जो अंग्रेजों वाली चल रही है। फिर ये सांसद विधायक कर क्या रहे हैं? केवल तू तू मैं मैं, केवल नूरा कुश्ती, केवल आरोप प्रत्यारोप, तू चोर मैं सिपाही। एक कह रहा है तू चोर है, दूसरा कह रहा है तू चोर है, और वास्तव में दोनों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। दोनों मौज मस्ती कर रहे हैं। आम जनता को दिखाने के लिए संसद में थोड़ा लड़ाई कर लेंगे, टीवी के चैनल पे आके लड़ाई कर लेंगे, बात खत्म। मैं आप लोगों से निवेदन करता हूं, एक बात अच्छी तरीके से समझ लीजिए, जिन नेताओं की चाटुकारिता आप कर रहे हैं, जिन पार्टियों की आप गुलामी कर रहे हैं, ये आपके काम नहीं आएगी। दल गुलामी छोड़िए, नेताओं की चाटुकारिता छोड़िए। ये नेता सांसद बन जाएंगे, मंत्री बन जाएंगे, मुख्यमंत्री बन जाएंगे, जो भी बन जाएंगे, इससे आपके आने वाली पीढ़ियों को कोई फायदा नहीं होगा। जब तक कानून नहीं बनेगा तब तक घुसपैठ नहीं बंद होगी, जब तक कानून नहीं बनेगा तब तक धर्मांतरण बंद नहीं होगा, जब तक कानून नहीं बनेगा तब तक रोहिंग्या आते रहेंगे, जब तक कानून नहीं बनेगा तब तक बांग्लादेशी आते रहेंगे, जब तक कानून कठोर नहीं बनेगा तब तक माओवाद खत्म नहीं होगा, हमारे सैनिक मरते रहेंगे, सीआरपीएफ वाले मरते रहेंगे, बीएसएफ वाले मरते रहेंगे। कानून नहीं बनेगा नक्सलवाद खत्म नहीं होगा, जब तक कानून नहीं बनेगा हवाला की फंडिंग नहीं रुकेगी। ये जो संसद में आज हंगामा कर रहे हैं, अगर ढंग की न्यायिक व्यवस्था होती, जुडिशियल सिस्टम अच्छा होता, नार्को पॉलीग्राफ ब्रेन मैपिंग कानून बनाया होता, ये सारे आज तिहाड़ में होते।
अगर हमने ढंग की न्यायिक व्यवस्था बनाई होती, नार्को पॉलीग्राफ ब्रेन मैपिंग कानून बनाया होता, जुडिशरी को के ऊपर एक जुडिशियल चार्टर लागू किया होता कि आप जजेस मनमाना काम नहीं कर पाएँगे, जजों के लिए ये ये प्रोटोकॉल होगा कि आपको इस इस तरीके से काम करना है, जमानत कब देनी है कब नहीं देना, क्रिस्टल क्लियर डिफाइन करना पड़ेगा। क्योंकि कानून नहीं है तो जज भी स्वतंत्र है, मनमानी करते हैं, जहाँ मन करता है उनको बेल देते हैं, जहाँ मन करता है जेल में ठूस देते हैं, जब मन करता है तो दो बजे उठ जाते हैं और जब मन करता है तो रात को नौ बजे भी आके कोर्ट में बैठ जाते हैं। कोई चार्टर नहीं है ना, कोई जुडिशियल चार्टर है ही नहीं है, जजेस की कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है। अकाउंटेबिलिटी कानून कौन बनाएगा? संसद में बनेगा। ऐसी कोई समस्या नहीं है जिसका समाधान नहीं है। कहते नहीं, ऐसी कोई बीमारी नहीं जिसका इलाज नहीं है, ऐसी ऐसी कोई समस्या नहीं जिसका समाधान नहीं। समाधान कहाँ है? संसद में है। लेकिन संसद में खुद ही आपस में लड़ रहे हैं, टाइम बर्बाद कर रहे हैं, कानून न बनाना पड़े इसलिए एक दूसरे के साथ सही मुद्दों पे बहस न करना पड़े इसलिए तू तू मैं मैं करते रहेंगे। कभी मणिपुर के मामले में शुरू हो गए, कभी यहाँ के मामले में शुरू हो गए, कभी वहाँ के मामले में शुरू हो गए। एक मुद्दा पकड़ेंगे, हफ्ते दस दिन के लिए संसद गायब। सवाल यह है कि राहुल गांधी, सोनिया गांधी जिस घोटाले में फंसे हुए हैं उसका फैसला आज तक क्यों नहीं हुआ? सवाल यह है शरद पवार आज तक जेल क्यों नहीं गए जिनका नाम वोहरा कमेटी में था? सवाल यह है हजार हजार करोड़, दो दो हजार करोड़, पांच पांच हजार करोड़ की बेनामी प्रॉपर्टी बनाने वाले आज तक बाहर कैसे घूम रहे हैं सफेद कपड़ा पहन के? संपत्ति को आधार से लिंक अगर हमने किया होता, कम से कम पांच हजार नेता नौकर साहब तो देश छोड़ के भाग गए होते। ये कानून कहां से कौन बनाएगा? संसद में बनेगा। आवाज कौन उठाएगा? सांसद तो कोई नहीं डिमांड कर रहे हैं। आपने कभी किसी सांसद को और विधायक को, ध्यान से सोचिए आप जरा, दल हित से ऊपर उठ के सोचिए, कभी किसी एक सांसद और विधायक ने घूसखोरों की 100 परसेंट प्रॉपर्टी जब्त करने और आजीवन कारावास के लिए मांग किया हो, हाँ कानून बदलना चाहिए? कभी किसी एक सांसद, विधायक, मंत्री, मुख्यमंत्री ने भ्रष्टाचारियों की 100 परसेंट प्रॉपर्टी जब्त करने, भ्रष्टाचारियों का नार्को पॉलीग्राफ ब्रेन मैपिंग करने के लिए कानून बनाने की मांग किया हो? किसी भी एक सांसद, विधायक, मंत्री, मुख्यमंत्री ने संपत्ति को आधार से लिंक करने के लिए कानून बनाने की मांग किया हो? किसी सांसद, विधायक, मंत्री, मुख्यमंत्री ने धर्मांतरण कराने वाले जिहादियों के लिए एनएसए लगाने, यूएपीए लगाने, गैंगस्टर एक्ट लगाने की मांग किया हो या आदेश दिया हो? मुख्यमंत्री तो मांग करने की जरूरत ही नहीं, आदेश सीधे दे सकते। किसी एक सांसद, विधायक, मुख्यमंत्री ने यह कहा हो कि भाई कानून बनाइए, जो घुसपैठिए भारत में है इनकी 100 परसेंट प्रॉपर्टी जब्त करने और इनको 20 से 50 साल सजा देने के लिए कानून बनना चाहिए, किसी ने मांग किया? किसी एक सांसद, विधायक, मंत्री, मुख्यमंत्री ने कहा हो पुलिस चार्टर लागू करो, जुडिशियल चार्टर लागू करो, इलेक्शन चार्टर लागू करो, सिटीजन चार्टर लागू करो।
देश कानून से बदलेगा। ये सड़क, एयरपोर्ट, हाईवे, एक्सप्रेसवे, इससे बनाने से देश सुरक्षित नहीं होगा। फ्रांस के पास ये सब कुछ था, फिर भी फ्रांस तीन महीने जला है। और हमारे पास भी संसद भी है, सुप्रीम कोर्ट भी है, विधानसभा भी है, मंत्री भी है, मुख्यमंत्री भी हैं, प्रधानमंत्री भी हैं, सब कुछ है। इसके बाद भी मणिपुर जला है, कश्मीर भी जला था, बंगाल भी जला है, केरल में भी पत्थरबाजी हो रही, सब कुछ है, फिर भी क्यों? क्योंकि सठे साठ्यम समाचरे सिद्धांत के अनुसार कानून नहीं है और संसद में कठोर कानून बनाने पे चर्चा नहीं हो रही है। इसलिए प्लीज़ आप दल गुलामी छोड़िए, आप पार्टियों के गुलामी छोड़िए। 25 साल के बाद आज के नेता आपके बच्चों को बचाने नहीं आएंगे, लेकिन आज का अच्छा कानून 25 साल के बाद आपके बच्चों को बचाएगा।